Hello everyone, welcome to the channel care cure. Friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सभी अच्छे होंगे और अच्छे रहें। तो आज मैं आपको बताऊंगी ज़्यादा उम्र में भी अपने आप को किन चीज़ों का इस्तेमाल करें कि आप उसके लिए young दिखें। कुछ रिसर्च से पता चला है कि इंडियंस की उम्र पहले जो अब 60 हो गई है, पहले 80 90 हुआ करती थी। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं हमेशा हेल्दी और young दिखना, तो आप उस और हेल्दी अपनी स्किन को भी दिखाना चाहते हैं, ग्लोइंग ग्लोइंग स्किन दिखाना चाहते हैं, तो अपने आप डाइट में इन चीज़ों का यूज़ करें और हमेशा young रहें और लाइफ पाएँ। इसके लिए मैंने जिन चीज़ों को यूज़ लिया है, सबसे पहले मैंने लिया है आलमंड, उसके बाद नारियल, फूल मखाना, अखरोट, पिस्ता, इन सभी को अच्छे से हमें ड्राई रोस्ट करना है।
हम्म। इन सभी ड्राई फ्रूट्स को बराबर बराबर क्वांटिटी में लेना है। अगर आप 10-10 ग्राम ले रहे हैं तो आप सभी सभी फ्रूट्स को 10-10 ग्राम लें। अगर आप 20 ले रहे हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना बनाना है।
आप इस बात का हमें ध्यान रखें कि आप नारियल पिसा हुआ ना लें, क्योंकि इससे उसमें तेल निकल जाता है तो वो हमें इतना फ़ायदा नहीं देता है। तो उसको अच्छे से ग्राइंड करके, ग्रेट करके अच्छे से ग्राइंड कर लें। और इन सभी चीज़ों को हम ग्राइंड करके हमने पाउडर बना लिया है, आप देख सकते हैं। फिर हमें क्या करना है, जितनी हमारा, अगर आपकी डाइट सिस्टम बहुत अच्छा है तो आप इसमें एक ग्लास दूध में दो चम्मच भी डाल सकते हैं। और अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है और आप बहुत ज़्यादा आपके क्या कहते हैं जो बहुत पुराना मर्ज़ है, हड्डियों का कोई प्रॉब्लम है, तो आप उसके लिए आप इसमें कीकर का गोंद और चुटकी भर हल्दी मिला सकते हैं। तो आपको सबसे पहले इसको मैंने एक, एक ग्लास से ज़्यादा दूध लिया है, अब उसमें हम एक चम्मच डालेंगे। आप चाहें तो अगर अच्छा सिस्टम है आपका डाइटिशियन सिस्टम, तो आप उसमें दो चम्मच डाल सकते हैं। फिर इसमें हमने ये लिया है दालचीनी, ये दालचीनी है, इसका पाउडर बना लेना, ये एक ग्राम डालनी, एक आप दो ग्राम भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें इसको अच्छे से बॉइल्ड करना है।
आप देख सकते हैं इसको मैंने अच्छे से इसमें दूध में पका लिया है। ये समझ लीजिए हड्डियों का और हमारी पूरी आप ज़रूर इस्तेमाल करें और हमेशा आप यंग दिखें। इसके, इसमें आप हमें, अगर आपको शुगर है तो आप इस शहद को स्किप कर सकते हैं, अदरवाइज़ एक स्पून आप एक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग या दो स्पून भी आप शहद को डाल के अच्छे से मिला लें और आप इसको रोज़ अर्ली मॉर्निंग इसको या बेड टाइम आप यूज़ करें। और इसके पीने से आपको बिल्कुल ही बॉडी आपकी बहुत ही fit हो जाएगी, आप बिल्कुल young दिखेंगे, आपकी हड्डियाँ स्ट्रांग हो जाएंगी। सो व्यूअर्स, हमारी ये वीडियो अच्छी और व्यूअर्स ये टेस्ट में भी इसका बहुत अच्छा होता है, इसको बच्चे भी ले सकते हैं। और अगर आप इसको अपनी डाइट में इसकी क्वांटिटी को और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं और आप बिल्कुल आपके डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा है तो आप दो स्पून भी ले सकते हैं इस पाउडर को। आप इस पाउडर को दो भी ले सकते हैं। तो आप थोड़ा-थोड़ा इसके क्वांटिटी को बढ़ाते जाएं और इसको अपनी डाइट में शामिल करें। सो व्यूअर्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को subscribe करें और हमारे bell icon को प्रेस करें। जब तक के लिए स्टे fit, स्टे हेल्दी।